हेलो फ्रेंड्स, मैं मोहित और आप देख रहे हो health planet. आप इस video को स्किप करो इससे पहले बताना चाहूँगा ये video आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए करते हैं स्टार्ट। तो आज हम जानेंगे diabetes क्या है, उसके क्या लक्षण हैं और कैसे करें बचाव। diabetes क्या होता है या diabetes अटैक क्या है? diabetes एक जीवन शैली से संबंधित रोग है जिसमें मरीज का blood sugar प्रभावित होता है। ये बीमारी होने के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन जिनमें मोटापा, स्ट्रेस या फैमिली बैकग्राउंड मुख्य तौर पर शामिल है। फैमिली बैकग्राउंड का मतलब किसी को पहले ही फैमिली में हो रखा हो। अगर किसी मरीज का blood sugar रेट फास्टिंग में 70 से 110 मिलीग्राम डिले व खाना खाने के दो घंटे के बाद 100 से 140 मिलीग्राम डिले रहता है तो परेशानी की कोई बात नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा होने पर मरीजों को अपने खान-पान और दिनचर्या पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। कई बार लापरवाही इन मरीजों में diabetes और अटैक के खतरे को बढ़ाती है। शरीर में blood sugar के बढ़ते स्तर के कारण ये स्थिति आ सकती है। सो फ्रेंड, आज हमने जाना diabetes अटैक क्या है। चलिए अब जानते हैं क्या है इसके लक्षण। diabetes अटैक गंभीर मरीजों को ही अपना शिकार बनाती है। जो लोग बहुत जल्दी थक जाते हैं, बेहद कमज़ोर और बेचैन रहते हैं, उन्हें इसका अधिक खतरा होता है। कोई चीज़ समझने में मुश्किल होना, धुंधला नज़र आना, सिर में दर्द, ज़्यादा पसीना आना इसके लक्षण हो सकते हैं। इसके अलावा हाथ पैर सुन्न पड़ना, पैरों में दर्द, भूख प्यास की अधिकता भी इस गंभीर स्वास्थ्य समस्या की ओर संकेत करता है। वहीं छाती में दर्द और धड़कनों की तेजी होने पर भी डॉक्टर को दिखाने की सलाह दी जाती है। सो फ्रेंड, अब तक हमने जाना है इसके लक्षण। अब जानते हैं कि कैसे करें इसका बचाव। diabetes के मरीजों का ब्लड प्रेशर जब ज़्यादा हो जाए, शुगर का स्तर अनियमित और शरीर की हीलिंग प्रॉपर्टीज़ कमज़ोर पड़ जाएं तो diabetes अटैक का खतरा बढ़ जाता है। शरीर में जब blood sugar लेवल अत्यधिक लो या हाई हो जाता है तो अटैक आने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में मरीजों को अपने डाइट के प्रति बेहद अलर्ट रहने की ज़रूरत है। साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन से दूरी बना ले। अगर चक्कर या आंखों के सामने अंधेरा छाने की शिकायत है तो बेहतर होगा कि आप अपने साथ हमेशा कोई मीठी चीज़ रखें।
मधुमेह रोगी के लिए एक दिन में कितनी कैलोरीज का सेवन फ़ायदेमंद है, लोग अक्सर इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं। स्वास्थ्य विशेषज्ञों की माने तो diabetes पेशेंट अपने वजन व लंबाई के अनुसार ही कैलोरीज का सेवन करना चाहिए। वही शारीरिक रूप से कोई भी मरीज कितना सक्रिय है, इस बात पर भी उसकी कैलोरीज इंटेंशन निर्भर करती है। मधुमेह रोगियों के मधुमेह रोगियों को अपने डाइट में प्रोटीन का अच्छे से मात्रा में शामिल कर लेना चाहिए। सो फ्रेंड, आज की वीडियो यहाँ तक। देखते रहिए health planet.